Hello and welcome to my channel. आज हमें देख रहे हैं Pisces यानी मीन राशि के लिए नवंबर 2023 में आप लोगों के लिए लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर ये रीडिंग है। गर्ल्स बॉय सभी के लिए रीडिंग होगी। जो सिंगल है, मैरिड कपल्स है, या आप अगर किसी रिलेशनशिप में है, तो आप सभी के लिए यहाँ रीडिंग और मैसेजेस होंगे। यहाँ मैं कार्ड शफल कर रही हूँ, देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है। ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए और काफी कुछ मैसेजेस हैं। फर्स्ट अगर टैरो के साथ देखें तो आपके लिए कार्ड आया है एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। आप में से कुछ लोग एरीज, लियो, सैजिटेरियस के साथ रिलेशनशिप में हैं, यानी मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि के आपके पार्टनर हैं। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि बहुत फास्ट मूविंग एनर्जी वाले पर्सन है, जल्दी जल्दी बात करते हैं, जल्दी जल्दी चलते हैं। इनकी एनर्जी बहुत स्ट्रांग एनर्जी वाले पर्सन हो सकते हैं जिनसे आप इस मंथ में कनेक्ट हो या कुछ लोग ऑलरेडी कनेक्टेड हैं। तो काफी बातें मुलाकातें होने वाली हैं, बहुत क्विक उनके एक्शन रहेंगे इस मंथ में। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है द एम्परर का। तो कुछ लोग जो हैं वो अपने रिलेशनशिप या आपकी लव लाइफ जो है वो इफेक्टेड है आपके फादर की वजह से या आपके पार्टनर के फादर की वजह से। कहीं ना कहीं वो बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग है इस रिलेशनशिप को लेकर, उनकी तरफ से कोई सपोर्ट नहीं है, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। बहुत कंट्रोलिंग और डोमिनेशन वाली एनर्जी यहाँ दिख रही है। तो यहाँ हो सकता है कि वो आपसे सहमत नहीं है रिश्ते को लेकर, या कोई ना कोई उनकी आ, कह सकते हैं कंट्रोल इश्यूज यहाँ दिख रहे हैं। और वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है द हर्मिट का। तो कुछ लोग वर्गो के साथ कनेक्शन में हैं इस मंथ में। ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं वो अगर वर्गो नहीं भी हैं तो हर्मिट मोड पे रहेंगे या रह रहे हैं ऑलरेडी। तो हो सकता है वो अपनी सेल्फ हीलिंग और हैप्पीनेस पे ध्यान दें। इंट्रोस्पेक्शन मोड पे हैं वो, आत्मदर्शन, आत्मचिंतन और अपने बारे में सोचकर वो कुछ कंक्लूजन निकालना चाह रहे हैं। एक बड़ा डिसीजन ले सकते हैं आपको लेकर और ये डिसीजन बहुत वाइस होगा उनका आपके और उनके रिलेशनशिप को लेकर, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। और हो सकता है कुछ हुआ है उनसे तो वो उस चीज के लिए आपसे सॉरी भी फील करें, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। और वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है सेवन ऑफ वॉन्ड्स का। यहाँ से भी फायर साइन की एनर्जी है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस हो सकते हैं कुछ लोगों के पार्टनर, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि के हैं। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि काफी ज्यादा चैलेंजेस है आपके रिलेशनशिप में, अप डाउन्स हैं, बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स हैं, बहुत सारे अवरोध हैं, बहुत सारी बाधाएं हैं, पर आपके पार्टनर जो हैं वो पूरी हिम्मत से उनको दूर करने की कोशिश करेंगे इस मंथ में। और जो लोग सिंगल है उनके लिए ऐसे कोई डिटरमाइंड पर्सन आपके लिए आ रहे हैं जो चुनौतियां स्वीकार करने से भी नहीं कतराते और आपके लिए कुछ कर गुजरने तक तैयार हो जाएं। इस तरह के ये क्रेजी हो सकते हैं आपके, हो सकता है कोई आपके प्यार में बहुत ज्यादा कह सकते हैं पैशनेट है आपको लेकर, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। और ये फायर साइन हो सकते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी के हैं ये। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए बहुत ब्यूटीफुल कार्ड आया है द लवर्स का। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि अभी बारह राशियों में से किसी के लिए भी ये कार्ड नहीं आया है, पर आपके लिए आया है लवर्स कार्ड। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि इस मंथ में आप बहुत सारे अच्छे मूवमेंट्स अपने पार्टनर के साथ देखेंगे, बहुत अच्छा टाइमिंग उनके साथ बिताएंगे, काफ़ी लवी डवी मूवमेंट्स आ सकते हैं और गहरे और सच्चे प्यार की कुछ लोगों के लिए शुरुआत होती हुई दिख रही है। और कुछ लोगों के लिए सोलमेट जर्नी की स्टार्टिंग है, कुछ लोग ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप में जा सकते हैं या अपने ट्विन फ्लेम से मिल सकते हैं और डिवाइन ब्लेसिंग भी आपके साथ रहेगी और हर लेवल पे आप अपने पार्टनर से कनेक्ट रहेंगे इस मंथ में, सोल लेवल, माइंड लेवल और बॉडी लेवल पे ऐसा यहाँ दिख रहा है। और कुछ लोगों के लिए एक जेमिनी का मैरिज प्रपोजल आ सकता है, लव प्रपोजल भी आ सकता है, जो बहुत लविंग, केयरिंग और रोमांटिक है और साथ ही में ये बहुत सुंदर हो सकते हैं जिनसे आपका कनेक्शन बने और आपको उनसे मिलते एक डीप कनेक्शन फील होगा इस मंथ में। वही नेक्स्ट कार्ड आया है किंग ऑफ कप्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आ, कुछ लोगों के लिए वाटर साइन का कनेक्शन वो स्ट्रांगली आ रहा है। कैंसर, स्कॉर्पियो, Pisces हो सकते हैं ये, कर्क, मीन और वृश्चिक उनकी राशि हो सकती है। क्रिएटिव इनका कोई वर्क हो सकता है, यूट्यूबर हो सकते हैं, सिंगर, डांसर, राइटर, पेंटर हो सकते हैं, आर्किटेक्चर हो सकते हैं और बहुत ब्यूटीफुल हैं ये पर्सन और साथ साथ में इमोशनल हो सकते हैं, थोड़े बहुत ज़्यादा भावुक हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए ऐसा भी दिख रहा है। तो इनका यहाँ प्यार आपके लिए आ रहा है, बहुत गहरे और सच्चे इमोशंस ये अपनी तरफ से जाहिर करें आपको, इसके भी यहाँ चांस दिख रहे हैं। इनका ड्रेसिंग सेंस बहुत अच्छा है, इस तरह से आप इन्हें पहचान सकते हैं और ये बहुत नेम फेम वाले हो सकते हैं, एक्ट्रेस, एक्टर, मॉडल हो सकते हैं ये। और इनका मैरिज प्रपोजल आ सकता है, कुछ लोगों के लिए एक फ्रेंडशिप आ सकती है। वही नेक्स्ट कार्ड यहाँ से भी आपके लिए लवर्स का कार्ड आया है। तो ऐसा लग रहा है कुछ लोग वेडिंग फिक्स होने का भी आपके लिए चांस बन रहा है और ये पर्सन बहुत खूबसूरत होंगे जिनसे आपकी शादी तय हो सकती है और बहुत रोमांटिक होंगे ये पर्सन। इस मंथ में आपके लिए वेडिंग या एंगेजमेंट जैसा भी आ रहा है। वहीं जो मैसेज है, true love that is long lasting, choices made from the heart and return to good health. जी, इस मंथ में आपके लिए ऐसा लग रहा है कि आप कमिटमेंट भी कर सकते हैं कुछ लोग कपल्स, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है और ब्लेसिंग रहेगी आपके ऊपर, डिवाइन ब्लेसिंग आप यहाँ देख रहे हैं। तो कुछ लोगों के लिए शादी तय हो सकती है आपकी, या आप उस पर्सन से मिल सकते हैं जिससे आगे चल के आपकी शादी होगी। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है prince of summer, romantic, captivating, dramatic of hilarious. जी, इस तरीके को पर्सन आ सकते हैं जो बहुत रोमांटिक है, ड्रामेटिक है और थोड़े से फ्लर्ट करने वाले हो सकते हैं। और यहाँ जो मैसेज है, falling in love, suddenly being swept off your feet, the need to stay grounded during a very emotional experience. ये इंसान ऐसे हैं कि आप इनके प्यार में पड़ जाएं और ये बहुत कह सकते हैं बहुत रोमांटिक हो सकते हैं और इस तरह से आप इन्हें पहचान सकते हैं। तो इनका मैरिज प्रपोजल या एक फ्रेंडशिप आपके लिए आ रही है, ये आपसे कनेक्ट हो सकते हैं। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है क्वीन ऑफ स्प्रिंग का, ब्रिलियंट, लॉयल, टैलेंटेड और फ्रेंडली।
इस तरह की बहुत ही ब्यूटीफुल या कह सकते हैं बॉय या गर्ल का आपके लिए मैरिज प्रपोजल, लव प्रपोजल या एक फ्रेंडशिप डेफिनेटली आपके लिए आ रही है। और यहाँ जो मैसेज है, believe in yourself, wonderful people want to help you maintain a balance between work and home life. जी आपको यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि ये पर्सन जो है आपको मिलेंगे भी और साथ साथ में इनसे आप कहीं ना कहीं ये इंस्पायर भी होंगे कि वर्क लाइफ और होम लाइफ में कैसे आपको बैलेंस रखना है, किस तरह से संतुलित रखना है, ऐसा भी आप सीखेंगे इनसे। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है रिलीज का और जो मैसेज है, let go of the past and ending that make way for new opportunities, time to move on. जी आपको यहाँ कहा जा रहा है कि जो भी पास्ट एक्सपीरियंस है आपके, जो भी कड़वे अनुभव हैं आपके बीते हुए समय के, उनको भुला दें आप और जीवन को एक नई शुरुआत दें। और वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है किंग ऑफ ऑटमन का, कंपैशनेट, अकम्प्लिश्ड, करिश्मेटिक और गिफ्टेड। इस तरह के पर्सन भी आपके लिए इस मंथ में आपसे कनेक्ट हो सकते हैं किसी तरह से। और जो मैसेज है, be assertive when it's come to what you know is right, everything going your way, a good person और कंपनी टू वर्क फॉर। जी आप इनसे अपने कैरियर पाथ पे मिल सकते हैं इन किंग ऑफ ऑटमन से, और ये जो है वो बहुत हद तक आपको इंस्पायर करेंगे आपके कैरियर में, और इनका साथ आपको कैरियर में नई ऊंचाइयाँ छूने में मदद करेगा या अपने गोल्स आपके जो हैं उनको अचीव करने में ही आपकी हेल्प करेंगे। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है टू ऑफ ऑटमन का और जो मैसेज है, being fun into everything you do, juggling multiple priorities, multiple jobs and an, an exceptional talent for multitasking. जी इस मंथ में ऐसा लग रहा है कि आप कुछ नया स्टार्ट कर सकते हैं अपनी जॉब के साथ, एक्स्ट्रा कुछ कर रहे हैं या पढ़ाई के साथ नौकरी कर रहे हैं या ऐसा कुछ है जो आप मल्टीटास्किंग कर रहे हैं तो वो आप कर पाएंगे। उसके लिए डिटरमाइंड रहे हैं आप, अगर ऐसा कुछ करना चाहते हैं वो आप कर पाएंगे। वहीं आपके लिए यूनिकॉर्न्स की तरफ से कार्ड आया है सर्विस का, service with an open heart is a key to satisfaction. जी इस मंथ में आपके लिए एक ऐसा मैरिज प्रपोजल आ सकता है जो यहाँ आप देख रहे हैं डॉक्टर या नर्स हो और बहुत फ्रेंडली है ये पर्सन, बहुत केयरिंग है, बहुत लोगों की परवाह करते हैं, बहुत दयालु इंसान है, ये आपसे जुड़ सकते हैं और बहुत सेवा भावी हैं ये, इनसे आपका कनेक्शन बन सकता है और कुछ लोग ऑलरेडी इनके साथ कनेक्शन में हैं। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है होप का और जो मैसेज है, look with new eye and create the change that you that awaits you. जी आपको कहा जा रहा है कि आप होपफुल रहें और यहाँ आप देख रहे हैं कि क्लाउड्स हैं पर फिर रेनबो भी हैं, तो बहुत सारे आपने खराब अनुभव अभी तक जीवन में देखे हैं, कुछ लोग ब्रेकअप से बाहर आए हैं, अभी कुछ लोगों ने सेपरेशन देखा है, उसके बाद आप जीवन को नई शुरुआत दे रहे हैं, तो अब आपके लिए बहुत सारी खुशियां लिखी है और होपफुल रहें और पॉजिटिविटी से भरे रहें आप, ताकि आप अपने लिए पॉजिटिविटी अट्रैक्ट कर सकें और अपने लिए अबंडेंस अट्रैक्ट कर सकें। उसके लिए ज़रूरी है कि आप नेगेटिव अप्रोच को छोड़ दें और नए तरीके से जीवन में होपफुल होकर शुरुआत करें। वहीं आपके लिए देख रहे हैं कि कौन आपके लिए आ सकते हैं इस मंथ में, उनके इनिशियल, ज़ोडिएक साइन और आपके पार्टनर के मैसेज।
इनिशियल्स अगर हम देखें आपके लिए तो यू नाम से हो सकता है आपके पार्टनर का नाम, एन नाम से हो सकता है, एस नाम से हो सकता है कुछ लोगों के लिए, क्यू नाम से हो सकता है, टी नाम से हो सकता है उनका, सी नाम से भी हो सकता है, बी नाम से भी हो सकता है। राशि अगर हम देखें तो एक्वेरियस हो सकते हैं, जेमिनी हो सकते हैं मिथुन राशि के, लियो हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए सिंह राशि के, Pisces हो सकते हैं, वो भी मीन राशि के हो सकते हैं आपकी तरह, और स्कॉर्पियो हो सकते हैं वृश्चिक राशि के। आपके पार्टनर की तरफ से क्या मैसेज होगा इस मंथ को लेकर? I am becoming a better person, ये मैसेज है। Distance is nothing, you are right here in my heart and I love you more than ever. जी कुछ लोग बहुत दूरियों पे हैं अपने पार्टनर से, तो वो कह रहे हैं कि ये दूरियाँ कुछ भी नहीं है, अभी भी आप उनके लिए बहुत खास हैं। और यहाँ से मैसेज है विल यू एक्सेप्ट मी, वो कह रहे हैं कि क्या आप उन्हें एक्सेप्ट करेंगे। I am trying so hard to figure out how to make it work between us. जी कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों के बीच में किसी तरह से बात बन जाए फिर से। You can listen to me with smile, आप उन्हें प्यार से बहुत सुनते हैं और ये सब उन्हें पसंद है। I feel alone and miss you a lot. कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर बहुत मिस कर रहे हैं और अकेलापन महसूस कर रहे हैं आपके बिना। I hate how much pain I cause you, sorry. कुछ लोगों के पार्टनर आपसे सॉरी बोल रहे हैं क्योंकि उन्होंने आपको बहुत दर्द दिया है। I can never say it but I do love you. जी आपके पार्टनर यहाँ कह रहे हैं कि शायद उन्होंने कहा नहीं है पर वो सच में आपको बहुत प्यार करते हैं। तो आप लोगों के लिए यही मैसेजेस थे और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have happy month Pisces.